तो दोस्तों आज है फोर्थ अगस्त 2023, बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स के ऊपर, कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स है, कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। तो चलिए एक करके कवर करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे पीएसयू बैंकिंग सेक्टर का दिग्गज bank State Bank of India यानी एसबीआई। आज दोस्तों ड्यूरिंग मार्केट बैंक का रिजल्ट आउट हुआ और उसके साथ साथ इंस्टेंटली हमें उसका इंपैक्ट भी देखने को मिल गया। जहाँ पे रिजल्ट आउट होने के पहले हमने देखा था शेयर चल रहा था अप्रॉक्सीमेटली पाँच सौ सत्तानब्बे छः सौ रुपये के अराउंड। उसके बाद जैसे रिजल्ट आउट हुआ एकदम से गिरावट हो चुका और शेयर एकदम क्लोजिंग दिया पाँच सौ तिहत्तर रुपये बीस पैसे पे करीब 2.93% गिरावट के साथ। तो क्या इसका मतलब बैंक का रिजल्ट बहुत ख़राब आया? तो जी नहीं, मैं आपको दिखाता हूँ, आपके सामने प्रेजेंट करता हूँ, आप खुद देख लीजिए। बैंक का इस बार जो परफॉर्मेंस है वो बहुत अमेजिंग आया। अब देखिए मार्केट में तो कुछ भी हो सकता है, मार्केट में इंस्टेंटली गिरावट भी हो सकता है, तेज़ी भी हो सकता है। फिलहाल आप देख लीजिए लास्ट ईयर से शुरू करेंगे 2022 की जून क्वार्टर पे, जहाँ पे बैंक का टोटल इनकम का नंबर था बहत्तर हज़ार छः सौ छिहत्तर करोड़ रुपए, जो कि इस बार बढ़ चुका है। कितना बढ़ा? पचानबे हज़ार नौ सौ पचहत्तर करोड़ रुपए। तो इसको आप ख़राब नहीं बोल सकते, बहुत अच्छा यहाँ पे परफॉर्मेंस देखने को मिला ईयरली, नॉट इवन ईयरली बल्कि क्वार्टरली भी बहुत अच्छा ग्रो किया। लास्ट क्वार्टर यानी मार्च 2023 पे बैंक का टोटल इनकम का नंबर था बिरानबे हज़ार नौ सौ इक्यावन करोड़ रुपए, जो कि इस बार सीधा बढ़ के हो चुका है पचानबे हज़ार नौ सौ पचहत्तर करोड़ रुपए। ठीक, उसके साथ साथ अगर हम बात करें बैंक की मार्जिन, मार्जिन के अंदर भी दोस्तों इन, एकदम से इंक्रीज देखने को मिला। लास्ट ईयर पे मार्जिन था कितना? 8%, इस बार देखिए बढ़ के 11%, नॉट इवन ईयर बल्कि क्वार्टरली भी 8% से बढ़ के 11% हो चुका है। और उसके साथ साथ देखिए कंपनी का जो अल्टीमेटली नेट प्रॉफिट है उसके अंदर भी एकदम से ग्रोथ देखने को मिला। लास्ट ईयर यानी 2022 की क्वार्टर वन पे जहाँ पे एसबीआई का टोटल नेट प्रॉफिट आया था छः हज़ार अड़सठ करोड़ रुपए, इस बार देखिए सीधा सीधा ना केवल 100% बल्कि डेढ़ सौ परसेंट से भी ज़्यादा हमें ग्रोथ देखने को मिला। यानी आप बोल सकते हैं एक टाइप का ढाई गुना, ढाई गुना से भी ज़्यादा हो चुका है कंपनी का नेट प्रॉफिट। तो आप समझ सकते हो कितना amazing outstanding result company present किया। टोटल कंपनी का नेट प्रॉफिट आया सोलह हज़ार आठ सौ चौरासी करोड़। उसके साथ साथ क्वार्टरली भी बात करें तो थोड़ा हद तक यहाँ पे इंक्रीज देखने को मिला। यानी ओवरऑल अगर हम बात करें बैंक का परफॉर्मेंस इस बार काफ़ी अच्छा था। अब जो इंपॉर्टेंट सवाल आ रहा है कि अल्टीमेटली शेयर के अंदर गिरावट कैसे हो गया, तो बेसिकली मार्केट का जो एस्टिमेट था खास करके नेट इंटरेस्ट इनकम, तो आपको तो मालूम ही होगा कोई भी बैंक या फाइनेंशियल कंपनी का मेन सोर्स ऑफ इनकम कहाँ से होता है, नेट इंटरेस्ट इनकम यानी ब्याज की कमाई। तो बेसिकली नेट इंटरेस्ट इनकम में दोस्तों लैक कर गया, मतलब यहाँ पे बोल सकते हो कि एस्टिमेट को बीट नहीं कर पाया और जिस वजह से बेसिकली शेयर में हमें ड्रॉप देखने को मिला। ये देखिए यहाँ पे क्या लिखा है कि यहाँ पे जून क्वार्टर में जो प्रॉफिट है उसके अंदर तो ऑलमोस्ट 178% जो अभी अभी मैं आपको बोला तो ऑलमोस्ट ढाई गुना से भी ज़्यादा 178% की ग्रोथ देखने को मिला। नो डाउट बहुत अच्छी परफॉर्मेंस है, बट Net interest income missed estimate, तो नेट इंटरेस्ट का जो इनकम का मार्केट का एस्टिमेट था उसको बीट नहीं कर पाया। बाकी बात करें जो कंपनी का नेट प्रॉफिट आया ना, इसको बहुत आराम से बीट कर दिया। मैं आपको दिखाता हूँ मार्केट का क्या एस्टिमेट था तो आपको अच्छे से मालूम पड़ जाएगा। मार्केट का एस्टिमेट था कि लगभग एक सौ सैंतालीस परसेंट के आसपास ग्रो करेगा ईयरली, और जो अमाउंट वाइज लगभग पंद्रह हज़ार करोड़ के आसपास नेट प्रॉफिट आने का चांस था। बट कंपनी का एक्चुअल में नेट प्रॉफिट देखिए, जो मार्केट का एस्टिमेट था पंद्रह हज़ार करोड़, उससे बहुत ज़्यादा सोलह हज़ार आठ सौ चौरासी करोड़ के आसपास कहीं ना कहीं नेट प्रॉफिट कंपनी जनरेट किया। तो ओवरऑल अगर हम बात करें देखिए कंपनी का परफॉर्मेंस मतलब बैंक का परफॉर्मेंस तो बहुत अच्छा था। बाकी इमीडिएटली क्या रिएक्शन आएगा वो तो डिपेंड करता है मार्केट के ऊपर। बट हाँ, आपके पास अगर एसबीआई का शेयर है तो मैं आपको डेफिनेटली रिकमेंड करूँगा लॉन्ग टर्म की पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पे होल्ड करें। और इमीडिएट बाई की बात करें तो देखिए शेयर को पहले स्टेबल होने दीजिए। लास्ट एक महीने की बात करें देखिए शेयर में एकदम से तेज़ी देखने को मिला, मतलब थोड़ा थोड़ा करके एक महीने की बात करें या छः महीने की बात करें देखिए शेयर में काफ़ी अच्छा यहाँ पे ग्रोथ दे चुका है। शेयर का ऑल टाइम हाई भी टच किया कुछ टाइम पहले छः सौ रुपये के ऊपर जाके। तो मुझे लगता है कि अगर आपको बाई करना है साढ़े पाँच सौ, पाँच सौ सत्तर, ये एक बढ़िया रेंज हो सकता है। नेक्स्ट दोस्तों हम बात करेंगे जोमैटो। आपको याद होगा कि कल रात में मैं जोमैटो का क्वार्टर वन का रिजल्ट रिव्यू कर रहा था, उसके साथ मैंने आपको ये भी बोला था कि कंपनी का रिजल्ट जो है इस बार आउटस्टैंडिंग, मतलब नेक्स्ट लेवल, जो एक टाइम पे लॉस मेकिंग कंपनी, अभी तक कंपनी प्रॉफिट का मुँह ही नहीं देखा था, बट इस बार दोस्तों क्वार्टर वन पे रातों रात सब कुछ बदल गया। कंपनी हो सकता है कि कम प्रॉफिट जनरेट किया, सिर्फ और सिर्फ दो करोड़ का। अब दो करोड़ का प्रॉफिट हो या बीस हो या दो सौ हो, प्रॉफिट तो प्रॉफिट ही होता है, जो कि कंपनी इसके पहले कभी भी जनरेट नहीं कर पाया था। और जिस वजह से आज की डेट पर ऑब्वियस बात है शेयर में एक विस्फोट होना था और शेयर अल्टीमेटली जो 95 रुपीज़ के आसपास पहुंच चुका है 10 परसेंट तेज़ी के साथ। अब जैसे कि आपको मालूम है कोई भी बड़े कंपनी या कोई ऐसे ही कंपनी जो कि एकदम से लॉस मेकिंग से प्रॉफिट मेकिंग बन चुका है, उसके बाद जो ब्रोकरेज कंपनी द्वारा लगातार इसको टारगेट किया जाता है। मैं आपको अभी दिखाता हूँ कि पहले क्या टारगेट दिया था जो ब्रोकरेज ने और आज की डेट में देखिए पोस्ट क्वार्टर वन, और ये हो गया आपका बिफोर क्वार्टर वन, मतलब क्वार्टर वन के पहले क्या टारगेट दिया था और क्वार्टर वन के बाद क्या टारगेट दिया। मैं आपको दिखाता हूँ एक एक करके, थोड़ा ध्यान से देखना। सबसे पहले मॉर्गन स्टैनली ने पहले टारगेट दिया था 85 का, इस बार पोस्ट क्वार्टर वन टारगेट दिया न्यू टारगेट एक सौ पंद्रह रुपये। गोल्डमैन सैक्स की बात करें पहले टारगेट दिया था एटी टू रुपीज़, इस बार न्यू टारगेट दिया सौ रुपये का। ब्रेनस्टन की बात करें पहले टारगेट दिया था चौरासी रुपये, इस बार न्यू टारगेट दिया सौ रुपये का। उसके बाद कोटक सिक्योरिटीज़ की तरफ से पहले टारगेट था 95, इस बार न्यू टारगेट दिया एक सौ पाँच रुपये। Motilal Oswal domestic brokerage company, इनकी तरफ से भी पहले टारगेट था 85 रुपीज़, इस बार न्यू टारगेट दिया एक सौ दस रुपये का। एक्सिस कैपिटल की बात करें पहले टारगेट था सिर्फ और सिर्फ फिफ्टी नाइन रुपीज़, इस बार चेंज करके ऑलमोस्ट एट्टी परसेंट ज़्यादा टारगेट दिया एक सौ तीन रुपये का। सी एल एस सी की बात करें ग्लोबल ब्रोकरेज कंपनी, इसके तरफ से भी अस्सी रुपये का पहले टारगेट था, इस बार चेंज करके एक सौ पाँच रुपये दे दिया। उसके बाद एम्बिट कैपिटल, यहाँ पे आप देख सकते हैं Avendus Spark, H F L, J P Morgan, सारे जो सारे ब्रोकरेज कंपनी सारे अपना जो टारगेट था रेस किया। सबसे ज़्यादा रेस किया जेफरीज ने। जेफरीज ने टारगेट पहले टारगेट दिया था देखिए सौ रुपये का, इस बार न्यू टारगेट दिया एक सौ तीस रुपये का। तो ऑलमोस्ट अगर देखा जाए ब्रोकरेज कंपनी द्वारा जो टारगेट के अंदर काफ़ी हद तक रेज होता हुआ नजर आ रहा है। अब ऑब्वियस बात है क्योंकि देखिए एक लॉस मेकिंग कंपनी जब प्रॉफिट बनाता है तो ऑब्वियसली यहाँ पे कंपनी का जो परफॉर्मेंस है, खास करके टोटल इनकम में भी काफ़ी अच्छा जंप देखने को मिला। ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंट के आसपास हमें ग्रोथ था टोटल इनकम के अंदर भी, आप देख सकते हो, चाहे ईयरली की बात करें क्वार्टरली भी परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है। उसके साथ साथ जो मार्जिन बहुत ज़्यादा नेगेटिव में था एक टाइम पे माइनस ट्वेंटी वन परसेंट, इस बार आप देख सकते हो नेगेटिव में स्टिल है बट बहुत कम है, ऑलमोस्ट दो परसेंट के आसपास, माइनस टू परसेंट के आसपास, ठीक है। और इस बार देखिए एक्चुअली जो यहाँ पे टैक्स एग्जाम्पशन मिला, ये जो प्रॉफिट आपको दिख रहा है ये बेसिकली टैक्स एग्जाम्पशन मिला कंपनी को, जिस वजह से यहाँ पे आपको सीधा सीधा दो करोड़ का प्रॉफिट दिख रहा है। बट अब बात है कि क्या आपको बाई करना चाहिए, तो देखिए जो लोग पहले बाई किया था, क्योंकि शेयर हमने देखा था लगभग एक साल के भीतर भीतर शेयर बहुत डाउन पहुंच गया था, आप देख सकते हो फोर्टी एट रुपीज़ में पहुंच गया। तो आपके पास अगर इस रेट में शेयर है या पचास रुपये, साठ रुपये, अस्सी रुपये तक भी शेयर है, मैं आपको बोलूँगा होल्ड करें। अब क्योंकि शेयर देखिए लास्ट एक महीने की बात करें खास करके बहुत चल चुका है, तो इमीडिएट अगर आपको बाई करना है तो सौ रुपये का इंपॉर्टेंट जो बैरियर्स है लेवल से इसको क्रॉस करके ऊपर जाने दीजिए, उसके बाद ही इन्वेस्ट करना सोचना, ठीक है। ये मेरे तरफ से ओपिनियन रहेगा। अब दोस्तों हम बात करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट शेयर आज की रेट पे KPI technology limited. Most important क्यों बोल रहा हूँ आगे देखते ही आपको खुद मालूम पड़ जाएगा। और आपको साथ में ये तो मालूम होगा कि KPIT को मैं हमेशा बुलिश था और KPIT को लगातार मैं आपको रिकमेंड भी किया था। ज़्यादा पुराने बात नहीं है, जुलाई महीने की बात है। मैं आपको एक बार न्यूज़ के ऊपर लेके चलता हूँ। तो एक बहुत दिग्गज ब्रोकरेज कंपनी आप बोल सकते हो जिसका नाम है JP Morgan. KPI technology share slide as JP Morgan maintain underweight on high valuation. मैं आपको टारगेट प्राइस दिखाता हूँ भाई साहब, देख लीजिए 50.2% डाउनग्रेड किया, 50.2% टारगेट प्राइस दिया कितना, पाँच सौ चालीस रुपये। भाई साहब उस टाइम पे शेयर प्राइस चल रहा था एक हज़ार चौरासी रुपये और यहाँ पे टारगेट आया था जेपी मॉर्गन की तरफ से पाँच सौ चालीस रुपये का। ये भाई साहब चला शेयर को गिराने, आया बड़ा गिराने वाला, और खुद ही आप देख सकते हो खुद ही गिर गया और KPIT कहाँ से कहाँ पहुँच गया। तो जिस वजह से मैं बार बार बोलता हूँ कि ऐसे ब्रोकरेज कंपनी एनालिस्ट की तरफ से देख के या टारगेट प्राइस को सुन के गलती से भी एक भी पैसा इन्वेस्ट मत करना, या बोल सकते हो कि कोई भी फाइनल डिसीजन मत लेना। अगर आपको कंपनी का बिजनेस मॉडल ठीक लगे, परफॉर्मेंस में दम है कंपनी का, ग्रोथ कंपनी है, लॉन्ग टर्म की पॉइंट ऑफ व्यू से जरूर इसके साथ जाइए। अगर थोड़ा बहुत ज़्यादा वैल्यूएशन भी मिल रहा है कोई बात नहीं है, डिमांडिंग सेक्टर है, क्योंकि ये कंपनी जो काम करता है ना ऑटोमेशन के ऊपर, मैं ये चीज़ आज नहीं बहुत पुराने दिन से मैं बार बार सबको अलर्ट किया था कि KPIT को इग्नोर मत करना, ये सॉलिड कंपनी है। तो दोस्तों आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना कि आपके पास कितने रेट में शेयर है KPIT का और आज की रेट में कितना परसेंट प्रॉफिट में। मैं तो उसके पहले जब शेयर तीन सौ रुपये के आसपास चल रहा था तब मैं खरीदा था, उसके बाद शेयर हमने देखा था छः सौ के आसपास पहुँचा तब भी मैं खरीदा था, तो मेरे पास एक एवरेज इसकी रेट के आसपास है, ठीक है। बाकी मैं बोलूँगा KPIT अभी जो स्टेज में खड़ा है तो एक तो सामने इसका ऑल टाइम हाई है, वो हाई को अगर ब्रेक कर दिया जरूर जा सकते हो, इनकेस अगर नीचे करेक्शन होता है थोड़ा बहुत यहाँ पे आप जा सकते हो। बाकी दोस्तों इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।